He picks it up and a chance.
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल UNTOLDSTUDIO में। मैं हूं रीटा। बात करेंगे भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार मैचों की बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के टेस्ट सीरीज के चौथे और आखिरी मुकाबले के बारे में। भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार मैचों की बॉर्डर गावस्कर सीरीज में दो एक से आगे है। दरअसल भारतीय टीम ने शुरुआती दो मुकाबले अपने नाम कर लिए थे। नागपुर में खेले गए पहले मुकाबले में भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया को पारी और एक सौ बत्तीस रनों से मात दी। इसके अलावा दिल्ली में खेले गए दूसरे टेस्ट मुकाबले में भी भारतीय टीम ने छह विकेट से जीत दर्ज की। लेकिन तीसरे टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पलटवार करते हुए भारतीय टीम को काफ़ी बड़े अंतर से हराया। अब भारतीय टीम को सीरीज जीतने के लिए चौथे टेस्ट मुकाबले को हर हाल में जीतना होगा और अगर भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौथा और आखिरी टेस्ट मैच जीत जाती है तो वो अपने घर में लगातार सोलहवीं टेस्ट सीरीज जीतकर इतिहास रच देगी। साथ ही वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के लिए भी वो क्वालिफाई कर लेगी। इसके अलावा भारतीय टीम को तीसरे टेस्ट मैच में मिली हार के बाद अब चौथे और आखिरी टेस्ट मैच में भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन में कुछ बदलाव होते हुए हमें नजर आने की संभावना है। चौथे और आखिरी टेस्ट मुकाबले में हमें विकेटकीपर और बल्लेबाज शिखर भारत बाहर होते हुए नजर आ रहे हैं और उनकी जगह विकेटकीपर और बल्लेबाज ishankishan को खेलने का मौका मिल सकता है। वहीं umeshyadav की जगह जयदेव उनादकट भी प्लेइंग इलेवन में शामिल हो सकते हैं। तो सीरीज का चौथा और आखिरी टेस्ट मैच भारतीय टीम के लिए बेहद ही अहम होने वाला है। तो अब बात करते हैं Border Gavaskar trophy test match के चौथे और आखिरी मुकाबला शुरू होगा नौ मार्च यानी गुरुवार से अहमदाबाद के नरेंद्र modi स्टेडियम में। मैच की शुरुआत होगी भारतीय समय अनुसार सुबह साढ़े नौ बजे और मैच का टॉस होगा सुबह नौ बजे। क्रिकेट जगत से जुड़ी हर एक खबरों के लिए हमारे चैनल को ज़रूर subcribe कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप भी टीम इंडिया के फ़ैन हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दें। धन्यवाद।